Class ninth, subject political science, chapter second. आज का टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन का डिज़ाइन हम कैसे करते हैं, यानी कि हम कॉन्स्टिट्यूशन को किस तरह बनाते हैं, हम हम इसी के मुतलिक आज पढ़ेंगे। ठीक है, Democratic constitution in South Africa. लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को समझने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन को, कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन को अंडरस्टैंड करने के लिए पहले हम क्या करेंगे, हम पढ़ेंगे साउथ अफ्रीका की स्टोरी। तो उससे क्या होगा, उससे हमें अच्छी तरह से अंडरस्टैंड हो जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन को क्यों डिज़ाइन किया जा, जाता है। ठीक है, क्यों कॉन्स्टिट्यूशन को डिज़ाइन करना ज़रूरी है, तो इन सारे सवालों के जवाब हमें वहीं से मिलेंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जाएंगे। ये देखो थोड़ा बहुत मैंने मैप बनाया था, तो इसको यहाँ पे बोलते हैं यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम। यूके यूनाइटेड किंगडम। ठीक है, तो यही लोग यहाँ से आए थे और यहाँ पे एक कंट्री है जिसका नाम है साउथ अफ्रीका। तो यहीं पे वो सेटल हुए थे। ठीक है, साउथ अफ्रीका में वो सेटल हुए थे। ठीक है, तो यूके से वो आए थे अंग्रेज़ लोग और साउथ अफ्रीका में वो सेटल हुए थे। वहीं खाली साउथ अफ्रीका में वो सेटल नहीं हुए थे, बल्कि वो इंडिया में भी आए थे। वो तो आपको पता होगा, हिंदुस्तान ने फिर उसके खिलाफ लड़ी थी, आज़ादी के लिए लड़ा था। तो इसी तरह वो साउथ अफ्रीका में आए थे। क्या हुआ जब वो साउथ अफ्रीका में आए थे, लेकिन वो साउथ अफ्रीका साउथ अफ्रीका में कब आते हैं, वो साउथ अफ्रीका में सेवनटीन्थ एंड एटीन्थ सेंचुरी में आते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी में वो यहाँ पे आते हैं अंग्रेज़। कहाँ पे आ, आ जाती है, साउथ अफ्रीका में आ जाती आ जाती है और वहाँ पे वो इम्पीरियलिज्म करते हैं। जैसे कि आपको पता है इम्पीरियलिज्म क्या होता है। Imperialism means when a powerful country attacks on any weaker country and subjugated them economically, socially and politically, that is called imperialism. तो उसको इम्पीरियलिज्म कहा जाता है। ठीक है, यानी कि हम इसको ऐसे भी समझ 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 सकते हैं कि जब कोई ताकतवर मुल्क किसी कमज़ोर मुल्क पे अटैक करता है और उसकी इक्तिसादी हालत को ख़त्म करता है, उसकी समाजी हालत को तबाह करता है और उसकी जो पॉलिटिकल हालत को उसको भी तबाह करता है, तो उसको हम बोलते हैं इम्पीरियलिज्म। तो इसी तरह से यूके से जो अंग्रेज़ आए थे, ठीक है, तो उन्होंने साउथ अफ्रीका पे अपना कब्ज़ा यहाँ पे जमाया था।
और वहाँ पे उन्होंने रेशल डिस्क्रिमिनेशन किया था। तो उसी के बारे में हम पढ़ेंगे रेशल डिस्क्रिमिनेशन। तो क्या हुआ था, जब वो यहाँ पे आए थे तो वो, तो वो इस एरिया में सेटल हुए थे। यहाँ पे जो जो एरिया में आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ, तो इस एरिया में वो लोग सेटल हुए थे। और यहाँ से जो यहाँ पर ये इलाका है, तो यहाँ पे क्या रहे, यहाँ पे ब्लैक्स रहते थे और यहाँ पे वाइट्स रहते थे, ठीक है। तो ये जो वाइट लोग थे, वाइट लोग गवारा नहीं करते थे कि वो ब्लैक के साथ मिले, उनके साथ रहे। तो उस पॉलिसी को बोलते हैं एपार्थाइड पॉलिसी। क्या बोलते हैं उसको? Apartheid policy. Apartheid क्या होता है? एपार्थाइड होता है रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, यानी कि वो जो साउथ अफ्रीका के, साउथ अफ्रीका में जो वाइट लोग रहते थे वो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करते थे, तो उसको हम बोलते हैं एपार्थाइड। एपार्थाइड होता है रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, यानी कि रंग, मतलब आप ब्लैक हो तो उसी उसी के मुतलिक ही है, ठीक है। तो उसके बाद हम आगे चलेंगे। तो इस एपार्थाइड पॉलिसी के खिलाफ वहाँ पे एक आदमी था जिसका नाम था नेल्सन मंडेला। तो नेल्सन मंडेला ने इसके खिलाफ आवाज़ उठा उठाई और इसके खिलाफ, वो एपार्थाइड के खिलाफ लड़ने के, के लिए मतलब वो आमादा हुआ। तो उसके साथ और भी कई साथी थी, उसके साथ और भी कई सात सात आदमी और भी थे उसके साथ, जो उसके बाद में उसमें उसके फ्रेंड्स भी थे। तो उन लोगों को 1964 में अंग्रेज़ों ने उनको क्या किया, उनको प्रिजन में डाला, ठीक है, उनको जेल में बंद किया। तो वो जेल कहाँ पे है? वो जेल वहीं पे है साउथ अफ्रीका में। अगर हम जाएँगे तो यहाँ पे यहाँ पे एक इलाका है जिसका, जिसमें मैं आपको दिखाऊँगा, यहाँ पे एक प्रिजन है जिसको बोलते हैं रॉबिन प्रिजन। रॉबिन प्रिजन यहाँ पे एक जेल है, ठीक है, या रॉबिन प्रिजन उसको बोलते हैं रॉबिन आइलैंड भी, ठीक है, आइलैंड है वहाँ, वहाँ पे आइलैंड है, ठीक है। आपको पता है आइलैंड क्या होता है, ठीक है, वो तो आपको पता ही है, हाँ। तो उसके बाद यहाँ पे एक आइलैंड है, तो वहाँ पे उसको बोलते हैं रॉबिन आइलैंड। तो उस रॉबिन आइलैंड में एक प्रिजन था, तो उसी प्रिजन में नेल्सन मंडेला को उन लोगों ने जेल बंद किया था। तो उसके बाद क्या होता है कि struggle against struggle against apartheid, यानी कि वो अपनी जो अपनी स्ट्रगल होती है इस रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ, अपनी स्ट्रगल को वो लगातार कंटिन्यू रखते हैं, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, लिटिल बिट बाय बिट हम इसकी हिस्ट्री जो है वो तो हम पढ़ेंगे ही, इसकी हिस्ट्री अच्छी तरह से पढ़ेंगे ताकि ये कंसेप्ट हमें अच्छी तरह से अंडरस्टैंड हो जाए। तो तो सेवनटीन और एटीन सेंचुरी में तो वो आए थे और इन लोगों पे उन्होंने जुल्म की स्टार्ट किया था उससे, उस टाइम से लेकर। तो फिर इसके खिलाफ नेल्सन मंडेला ने अपनी जो स्ट्रगल थी उसको आगे रखा, वो उसके खिलाफ लड़ रहा था अपने साथियों के साथ, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पे जो, यहाँ पे क्या माहौल क्रिएट हुआ कि साउथ अफ्रीका में एक ऐसा माहौल क्रिएट हुआ कि यहाँ की जो सोसाइटी थी वो डिवाइड हो गई। वो तीन जो तिबके थे, जो तीन कैटेगरी में वहाँ के लोग डिवाइड हुए थे, चलो उनके उनके मुतल्लिक कुछ पढ़ेंगे। देखो, the people were divided on the base of colours, यानी कि कलर्स में वो डिवाइड हुए थे, यानी कि वहाँ पे वाइट लोग थे, ठीक है, वाइट जो जो वहाँ यूके से आए हुए थे, ठीक है। तो वहाँ पे ब्लैक्स थे, ब्लैक्स जो अफ्रीका के अपने नेटिव जो वहाँ के रहने वाले थे। <clears throat> उसके बाद है मिक्सड, मिक्सड में आते हैं कलर्ड, यानी कि कलर्ड में क्या आते हैं, इसमें वो वो लोग जो अफ्रीका के थे, साथ साथ वो लोग जो हिंदुस्तान से यहाँ पे माइग्रेशन कर करके आए थे, ठीक है। इंडिया यहाँ पे है इंडिया, तो इंडिया से, तो वो इंडिया से यहाँ पे माइग्रेशन करके आए थे, ठीक है। तो मिक्सड लोग थे वो यहाँ पे। तो कहने का मतलब यह है कि साउथ अफ्रीका जो था वो डिवाइड हुआ था, कलर के नाम पे वो डिवाइड हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, Apartheid struggle was particularly oppressive for blacks, they were forbidden from living on the white areas. यानी कि ये जो अपार्थाइड पॉलिसी मैंने आपको समझाया कि अपार्थाइड पॉलिसी जो थी हर एक के लिए ये अच्छा नहीं था, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर इसका गलत असर हो, हो रहा था तो वो सबसे ज़्यादा किन पे हो रहा था, ब्लैक लोगों पे हो रहा था। यानी कि सबसे ज़्यादा जो इसके विक्टिम्स थे वो ब्लैक्स थे, ब्लैक के साथ सबसे ज़्यादा मतलब डिस्क्रिमिनेट हो रहा था वहाँ पे। देखो उनके साथ क्या हो रहा था, मतलब जो वहाँ पे जो ब्लैक्स थे उनके साथ क्या हो रहा है, <clears throat> उनके साथ क्या हो रहा था वहाँ पे। They could work only in the white areas if they had permit, यानी कि वो अगर यहाँ पे ये वाइट एरिया है तो यहाँ पे ब्लैक एरिया है, ठीक है, वहाँ की मतलब यहाँ पे वाइट रहते थे, यहाँ पे ब्लैक रहते थे, वो तभी यहाँ इस एरिया में काम कर सकते थे जब इनके पास परमिट होता था, ठीक है। परमिट क्या होता था, इन इनके पास एक ऑर्डर होता था, यानी कि हाँ आप वाइट एरिया में काम कर सकते हो, ठीक है। तो इतना ही नहीं बल्कि वो ट्रेनों में, ठीक है, वो ट्रेनों में, बसेस में, टैक्सीज में, होटल्स में, हॉस्पिटल्स में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, लाइब्रेरीज में, सिनेमा हॉल्स में, ठीक है, जो थिएटर्स थे, बीचेस थे, स्विमिंग पूल थे, ठीक है, तो वो इनका फ़ायदा तभी ले सकते थे जब इनके पास परमिट होता था, ठीक है। अगर इनके पास परमिट होता तो जाके वो इन चीज़ों को इस्तेमाल कर, कर सकते थे, यानी कि वो एंजॉय कर सकती थी ये चीज़ें। Otherwise they were not allowed to use these things, ठीक है। तो I hope कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा।
इतना ही नहीं बल्कि वहाँ पे क्या था, साउथ अफ्रीका में ऐसी हालत थी, वहाँ पे पब्लिक टॉयलेट्स थे और वो भी सेपरेट थे, यानी कि ब्लैकों के लिए अलग टॉयलेट हुआ करते थे, वाइटों के लिए अलग टॉयलेट हुआ करती थी। यानी कि मैं आपको ऐसे समझाऊँगा कि अगर स्कूल में किसी को जाना है तो उसके पास परमिट होना चाहिए, अगर किसी किसी को कॉलेज जाना है तो उसके पास भी होना चाहिए, लाइब्रेरी में किताबें पढ़ने के लिए जाना है तो परमिट होना चाहिए, हालाँकि सिनेमा हॉल में पिक्चर देखने के लिए अगर किसी को जाना है तो उसके पास भी क्या होना चाहिए, परमिट होना चाहिए। इवन कि स्विमिंग पूल जाने के लिए भी परमिट होना, तो इतना सिस्टम वहाँ पे था। तो ये जो सिस्टम वहाँ पे था उस सिस्टम को बोलते हैं सेग्रीगेशन। यानी कि सेग्रीगेशन का हो, सेग्रीगेशन का मतलब होता है अलग थलग, यानी कि अलग मतलब वो आप अलग हो हम अलग हो, ठीक है, हम अलग हैं तो सॉरी, मतलब कहने का मतलब ये है कि सेग्रीगेशन उसको बोलते हैं। सेग्रीगेशन का मतलब होता है कि मतलब वाइट्स अलग रहेंगे और ब्लैक्स अलग रहेंगे, ठीक है। This could not even visit the church, यानी कि they could, sorry, they could not even visit the churches, वो विजिट भी, वो चर्चों में भी विजिट नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो उसके बाद हम आगे चलेंगे। सिंस 1915, तो सिंस 1950 से क्या होता है कि वहाँ पे क्या ए एन सी यानी कि African National Congress, African National Congress वहाँ पे बन जाती है। African National Congress, African National Congress A N C इसको बोला जाता है, African National Congress party run by blacks and coloured people against segregation. यानी कि ये जो अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी थी इसमें कौन लोग थे, इसमें ब्लैक्स भी थे और इसमें कलर्ड लोग भी थे, और वो किसके खिलाफ लड़ रहे थे, सेग्रीगेशन के खिलाफ लड़ रहे थे, ठीक है। Many countries condemn this system but still whites practice it during that time. तो बहुत सारे कंट्री उस वक्त थी जिन्होंने इसको कंडम किया था, इस सिस्टम को कंडम किया था, लेकिन फिर भी जो वहाँ पे अंग्रेज थे वो इस पॉलिसी को ख़त्म करने के हक में नहीं थे। तो कुछ लोगों ने जो ब्लैक्स थे तो जो इसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे तो उनको मार उनको मार दिया गया, यानी कि they were killed, they were killed and they were killed and thousands of people lost their lives during that time. तो इसके आगे हम चलेंगे। उसके आगे क्या होता है, उसके आगे क्या होता है कि टुवर्ड्स द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि वहाँ पे अब एक कॉन्स्टिट्यूशन बनने लगता है। कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में एक कॉन्स्टिट्यूशन बनने लगता है।
तो टुवर्ड्स the new constitution. तो क्या होता है कि जो लोग होते हैं वो प्रोटेस्ट करते रहते हैं, अपने प्रोटेस्ट वो जारी रखते हैं और ये जो वाइट लोग होते हैं वो मजबूर हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? मजबूर, यानी कि प्रोटेस्ट इंक्रीज, यानी कि ये वो दौर होता है कि जब ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेस्टेड हो वहाँ वहाँ पे हो जाते हैं, तो उससे क्या हो जाते हैं, जो वाइट लोग होते हैं उनको अपने आ, उनको जो मतलब उनकी रिजीम जो होती है उसको चेंज करना पड़ता है, ठीक है। The white regime changed its policy, यानी कि ये जो अपनी पॉलिसीज़ वगैरह इनके पास होती है उनको वो अपनी पॉलिसीज़ चेंज करनी पड़ती है, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, ban on political parties and media lifted, यानी कि जितने भी वहाँ पे बैन, जो जितने भी वहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज़ थी और जितना भी जो मीडिया वगैरह होता है इस पे बैन था, तो वाइट लोगों ने उस वो बैन उस पर हटाई। उसके बाद क्या होता है, after 28 years Mandela got freedom from the jail, यानी कि जो नेल्सन मंडेला होता है 28 28 साल के बाद उसको जेल से रिहा किया जाता है। और बाला आखिर क्या होता है कि ट्वेंटी सिक्स अप्रैल 1994 में अफ्रीका क्या है वो रिपब्लिक बन जाता है। यानी कि मैंने आपको बताया republic is the form of government in which the head of the state is chosen and not heredity, यानी कि इसमें एक ऐसा हेड ऑफ the state होता है जिसको हम फिक्स्ड टाइम तक चूज़ करते हैं, या पाँच, कुछ कंट्री में पाँच साल तक होता है और कुछ कंट्री में छः साल छः साल तक ये होता है, ठीक है। उसको बोलते हैं republic. India is a republic. Why India is a republic? Because because we have a president, we have a president, and who is who is our president? Ramnath Kovind, and we have chosen him only for a fixed period of time, ठीक है। तो उसके बाद क्या हो जाता है, उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, ठीक है। जैसे कि वहाँ पे जब कॉन्स्टिट्यूशन बनता है तो नेल्सन मंडेला जो जेल में था, जि, जिसने काफ़ी लड़ा था अफ्रीका को आज़ाद आज़ाद करने में, तो फिर वो पहला प्रेसिडेंट बन जाता है अफ्रीका का, यानी कि वो पहला प्रेसिडेंट बन जाता है अफ्रीका का। और उसने यानी कि अगर हम अच्छी तरह से अगर हम ज़्यादा इसमें पढ़ना चाहते हैं तो अफ तो नेल्सन मंडेला ने एक बुक लिखी है, तो उस बुक का नाम है the long walk of freedom, the long walk of freedom. तो the long walk of freedom अगर हम पढ़ेंगे तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अफ्रीका के बारे में, ठीक है। तो उसके बाद क्या हो जाए, कॉन्स्टिट्यूशन बन बन जाता है। तो इनको ज़रूरत पड़ती है कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की, तो ये लोग कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन जब ये बनाते हैं तो ये इसमें क्या होते हैं, इस ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बनता है इस कॉन्स्टिट्यूशन में दोनों लोग, दोनों जो वहाँ पे दो कैटेगरी के लोग होते थे, ब्लैक्स और वाइट्स, दोनों आ जाते हैं और मिल के कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं और एक एक अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं, बहुत अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं। यानी कि 1994 तक साउथ अफ्रीका साउथ अफ्रीका दुनिया में घटिया मुल्कों में से एक मुल्क माना जाता था, लेकिन उसके बाद 1994 के बाद ये दुनिया में डेमोक्रेटिक नेशन के तौर पर उभर आता है, ठीक है, अच्छा मुल्क बन जाता है। यानी कि इनके पास अब इतना अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन होता है जो दुनिया के बड़े बड़े अच्छे अच्छे मुल्कों के पास होता है, इनके पास भी अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन होता है। यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसी बुक होती है जिसमें कानून लिखा जाता है और उस कानून पे जो लोग होते हैं मतलब इन उनको उस पर अमल करना ही पड़ता है। तब जाके जो जो कंट्री होती है उसमें अमन अमन रहता है, उसमें शांति रहती है, उसमें लॉ एंड ऑर्डर रहता है। तो उसमें ये जो मज़हब के नाम पे लोग बढ़ते हैं, ज़ात पात के नाम पे लोग बढ़ते हैं, ठीक है, तो ऐसा कुछ ऐसा कुछ ऐसी मतलब ऐसी स्थिति हम कहेंगे या हम कहेंगे कि मतलब इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट्स फिर नहीं अराइज हो, हो जाते हैं, ठीक है। I hope कि आपको ये अंडरस्टैंड हो गया होगा। तो फिर इसके साथ साथ आप किताब भी पढ़ना, तो इंशाल्लाह ये आपके मतलब ये अच्छी तरह से आपके जहन में रहेगा और ये कंसेप्ट आपका अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो।